हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Dear Friends में। हम यहाँ पे इलेक्ट्रिकल के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे। 27 जनवरी 2018 के हम यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर आपने पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो यहाँ पे I card पे आपको वीडियोस मिल जाएगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन एंड पे मैं आपको वो वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे क्वेश्चन में। क्वेश्चन में हमसे बोला जा रहा है determine the voltage in volts में आपको बताना है between point A and B. जो ये पॉइंट ए है और पॉइंट बी है, इनके बीच में आपको वोल्टेज बताना है for the given electrical circuit. जो आपको सर्किट गिवन है इसके लिए आपको बताना है यहाँ पे वोल्टेज क्या होगा। ए और बी आपको गिवन है और ये फाइव ए क्या गिवन है, आपको करंट गिवन है। ए क्या है यहाँ पे एम्पियर शो कर रहा है, फाइव एम्पियर यानी कि आपको करंट गिवन है। तो ये सर्किट आपको गिवन है। तो जब भी इस तरह के सर्किट आपको मिलना है तो आपको क्या करना है, उनको सिंपल करना है, सिंपली वे में करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दो रेजिस्टेंस आपके किस में, सीरीज में। अगर हम बात करते हैं आर एस ई यानी कि सीरीज रेजिस्टेंस की बात करें तो उस कंडीशन में जो हमारे पास रेजिस्टेंस डायरेक्ट क्या कर देते हैं, हम एडअप कर देते हैं। सीरीज में रेजिस्टेंस क्या होते हैं, डायरेक्ट ऐड हो जाते हैं। तो आर सीरीज की अगर हम बात करें तो R one plus R two होता है। वहीं आर, आर अगर जो रेजिस्टेंस हम अगर पैरेलल की बात करें, पैरेलल की कंडीशन में बात करें तो हमारे पास जो वैल्यू होती है वो होती है R one into R two upon R one plus R two. ये जो हमारे पास फॉर्म है, फॉर्मूला है वो बेसिकली आता कहाँ से है, तो ये हमारे पास आता है जो पैरेलल की अगर हम बात करते हैं तो one upon R equals to किसके इक्वल होता है, one upon R one plus one upon R two के इक्वल होता है। तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपके आर क्या है, पैरेलल है, तो ये आपके पास ये फॉर्मूला बना के देगा। तो ये चीज़ आपको क्लियर है। तो अब अगर मैं इस इसको जो ELECTRICAL CIRCUIT हमें गिवन है इसको सिंप्लीफाई करती हूँ तो यहाँ पे ये हमारे पास दोनों किस में है, सीरीज़ में है। ये क्या हो जाएंगे, डायरेक्ट एडअप हो जाएंगे। तो हमारे पास जो सर्किट बन के आएगा वो कुछ इस तरह से बन के आएगा। और आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे ये, ये जो सर्किट गिवन है, ये जो बेसिकली आपको रेजिस्टेंस गिवन है, ये भी किस में गिवन है, सीरीज में गिवन है। तो सबसे पहले आपको पता कैसे चलेगा सीरीज में गिवन है, आप करंट फ्लो करा के देख लीजिए। मान लीजिए इस वायर में जो ELECTRICAL CIRCUIT है इसमें इस ब्रांच में अगर हम करंट फ्लो करते हैं आई, तो ये करंट सेम जो इस रेजिस्टेंस में जाएगी वही इस रेजिस्टेंस में जाएगी। यानी कि सीरीज में अगर आपको पता कैसे चलेगा सीरीज का, अगर आप करंट सेम ही करंट फ्लो हो रही है दोनों रेजिस्टेंस में तो वो आपके किस में, सीरीज में कनेक्टेड हैं। वैसे ही आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर करंट I one आप यहाँ फॉलो कराते हैं, फ्लो कराते हैं तो आई ये रेजिस्टेंस में और इस रेजिस्टेंस में दोनों में करंट I one flow हो रही है, तो ये आपका क्या है, सीरीज में है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं। अगर वहीं अगर जैसे अगर आप यहाँ इस, इस यहाँ से अगर आप करंट फ्लो कराते हैं आई, तो यहाँ पे कितनी जाएगी, I one जा रही है यहाँ पे, यहाँ पे तो कितनी जा रही है I one, इसको मान लीजिए, इसको आई टू मान लीजिए, कुछ भी चेंज कर सकते हैं, आपको ही तो मानना है तो कुछ भी चेंज कर लीजिए। तो यहाँ से अगर हमारी करंट फ्लो हो रही है आई, तो इस नोड से वो यहाँ पे तो I one जा रही है इधर की साइड, और इधर कितनी जा रही है आई टू जा रही है। अगर आप इसको आई टू भी नहीं लिखे ना तो आप क्या लिख सकते हैं, इसको, इसको लिख सकते हैं आई माइनस I one, यहाँ पे करंट फ्लो हो रही है, यानी कि आई टू की वैल्यू क्या होगी आपके पास, आई माइनस I one हो गई। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, यानी कि कहने का मतलब ये कि दोनों ब्रांचेज में करंट आपके पास डिफरेंट है, करंट डिफरेंट है यानी कि दोनों किस में कनेक्टेड है, आपके पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो इस तरह से आपको पता लगता है। तो इस तरह से आप इन क्वेश्चंस को, जो ये फॉर्मूलाज है, इनको यूज़ में ले सकते हैं। तो बेसिकली अभी तो मैं आपको सिंप्लीफाई करके बताती हूँ। तो इस, ये जो आपका इतना बड़ा सर्किट दिख रहा है, ये थोड़ा सा इतना सा बन जाएगा आपके पास कि पॉइंट ए है आपके पास, ये आपके पास रेजिस्टेंस है और एक रेजिस्टेंस यहाँ कनेक्टेड है और एक रेजिस्टेंस आपके पास यहाँ हो जाएगा। ये इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी, इसकी वैल्यू फोर ओम हो जाएगी। आपको पता चल गया ना क्योंकि ये सीरीज में कनेक्टेड है तो R one plus R two करेंगे तो यहाँ पे टू प्लस टू कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और इसे यहाँ पे सेम फोर हो जाएगा, और ये आपके पास कितना हो गया, टू हो गया। अब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये फोर और ये फोर किस में कनेक्टेड है, या आप इसको यहाँ पे नहीं लिखेंगे। अगर आप इस फोर को यहाँ पे नहीं लिखते और यहाँ पे लिख देते तो आपको क्लियरली पता लग जाता है कि पैरेलल में है, वैसे ऐसे भी पैरेलल में ही है। तो यहाँ पे इसको फोर और फोर पैरेलल में है तो आप इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, तो ये बेसिकली आपके पास जो सर्किट है वो बन के आ रहा है, फोर पैरेलल है फोर के प्लस टू, तो ये आपके पास रेजिस्टेंस की वैल्यू आ जाएगी फोर। अगर सेम रेजिस्टेंस, एक और फॉर्मूला होता है, अगर आपने पहले वाले वीडियोस देखी तो जो भी मैं बता रही हूँ ना आपको, अभी तक मैंने बताया आपको, ये सब मैं काफ़ी बार आपको पहले बता चुकी हूँ। पर अगर अभी बताऊँ कि रेजिस्टेंस, अगर आपके पास रेजिस्टेंस की दोनों की वैल्यू सेम है और दोनों पैरेलल में है तो आर बाई टू हो जाता है, यानी कि फोर बाई टू हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको सोल्व करेंगे आपके पास वैल्यू आ जाएगी टू, तो टू प्लस टू आपके पास नहीं हो जाएगा फोर। ये फोर आपके पास क्या आएगी, रेजिस्टेंस आगे जो कनेक्टेड है किससे, ये आपके पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, और यहाँ पे ये आपके पास करंट कनेक्टेड है, करंट फ्लो हो रही है वो हो रही है फाइव एम्पियर की। तो अगर आप इसको लिखेंगे, सर्किट को ड्रॉ करेंगे तो ये बेसिकली नया पेज लेना पड़ेगा। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे इसको हम इस तरह से बना देते हैं या फिर नया नए पेज पे बनाते हैं। तो ठीक है, नया पेज ले लेते हैं हम।
तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, हमारा जो सर्किट है, ELECTRICAL CIRCUIT है, वो कुछ इस तरह से बन के आएगा। ये जो हमारे पास रेजिस्टेंस है ये हमारे पास कितना हो गया, 4 हो गया, और ये करंट हमारे पास जो फ्लो हो रही है वो हो रही है 5 एम्पियर की। और नेक्स्ट ये हमारे पास जो पॉइंट हो गया वो हो गया बी। तो अब हमें हमारे पास क्या क्या गिवन है, अगर हम फॉर्मूला लगाएं V equals to I R का, तो हमारे पास हमें क्या फाइंड आउट करना है, वोल्टेज फाइंड आउट करनी है। क्या करंट हमें गिवन है? जी हाँ, करंट हमें गिवन है 5 एम्पियर। नेक्स्ट रेजिस्टेंस हमें गिवन है 4। तो अगर आप इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी 20 वोल्ट। तो 20 वोल्ट आपके पास बेसिकली क्या आ जाएगा, वोल्टेज आ जाएगा। ए पॉइंट ए और बी के बीच में वोल्टेज कितनी आ गई, 20 वोल्ट आ गई। तो ऑप्शन आप देख लेंगे, तो ऑप्शन आपका कौन सा राइट हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो इस तरह के आप इस तरह से आपको ये क्वेश्चंस करना है। ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं आपको ये एक्स्ट्रा है जो आपको पता होनी चाहिए, और ये जो सोल्व करके बताया ये भी आप इस जो ELECTRICAL CIRCUIT आपको गिवन है इसको देखते ही सोल्व कर सकते हैं। आपको सिर्फ ये वाला पार्ट है ना इस तरह से लिखना होता है इनको सोल्व करने के लिए, बार बार नेटवर्क नहीं बनाने होते हैं। इस तरह से आपको लिखना, एक बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप इस तरह से लिखना सीख जाएंगे। ये बेसिकली मैंने क्या लिखा है, मैंने ये लिखा है कि दो रेजिस्टेंस है, आर जो 4 ओम के रेजिस्टेंस है यहाँ पे वो किस में है, पैरेलल में। इस तरह से लाइन, दो लाइन का मतलब क्या है कि ये पैरेलल में है। प्लस करके मैंने यहाँ पे 2 लिखा है, प्लस 2 इसका मतलब क्या है कि जो ये रेजिस्टेंस हमारे पास इसका रिजल्टेंट निकल के आएगा और जो हमारे पास रेजिस्टेंस यहाँ पे गिवन है वो दोनों किस में गिवन है, सीरीज में गिवन है, इसलिए यहाँ पे डायरेक्ट हमने एडअप कर लिया इनको। तो इस तरह से आप भी लिखना सीख जाएंगे अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो। आई होप सो ये सब ये क्वेश्चन आपके सबके क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।